हेलो फ्रेंड्स हैपी सक्रांती आपको सभी को तो संदोस की चन में फिर से आपका एक बार स्वागत है तो देखे फ्रेंड्स आज बनाते हैं चूर्मा तो मैं बाटा का चूर्मा बना के दिखाती हूं आपको हमारे इधर चूर्मा बनाते हैं आपकी पताय नहीं क्या बनात मोल्डर चपाती बनाते हैं उससे मोटा है आटाई इसको दूद से आटा पोथना है हमारे को इसका बना के तयार कर लेता है तो देखे फ्रेंड समने आटा बना के यह बाटा बना के तयार कर लिया मोटे आटे के दूद से तो यह 2 kg आटा था इसका मैंने बना लिए वाटा आगे करते हैं काम सुरू यह दूद से लगाया इसमें सारा और कुछ नहीं डाला मने पानी इसके लिए चलिए हमारे के बाटी को पर चूर्मा की रेसिपी मैंने पहले भी डाल रखिए पर अब की बार बनाएंगे बाटा का चूर्मा इजियली बन जाता है दस मिनट में बनके तयार हो जागा दस पंदरा मिनट में तो इसको कर लेते हैं घरम इसको इसी साफ से पूफ सारे बाटे रख देंगे इसको बार बनाची लेडियाए नहीं, अटीका चूर्डे जाता है प्राफ टूंगे गूंगे अवर्मा प्रूंगे जाता है प्रफ़ों प्राप्राब। तो देखिए फ्रेंग्स बाटा अब अच्छे से शिक्के नहीं है अभी तीन चाहर मिनट ही हुई है पकाते हुए तो इसको लगेगा 10-15 मिनट का समय और इसको समारना जरूरी है कि नीचे चिपकेगा तो कचा रह जाएगा तो देखिए फ्रेंग्स पास बिनट होगी चैट करते हैं इसको कर देंगे बदली देखिए जब भी चैट करना है नहीं तो बात है हमारे जल जाएंगी इसे से जुचाएमा को में तो ज्लिटन जाएं तो इस बार चैक करते हैं इसको 5-6 मिनट हो गई तो देखिए रच्छे से पकरे हैं आप देख सकते हो गैस मैंने हाई पे कर रखा है तर मैं 4-5 मिनट में इसको एक बार चैक कर रही हूं इसलिए बिल्कुल भी नहीं लगेंगे चूर्ला जैसा चूर्मा बनके तयार होगा इ तो देखे फ्रेंग्स बाट बनके तियार हो गए आप देख सकते हो इसको खास से चेक करने हैं इसे यह दबरा नहीं है बिल्कुल भी इसका मतलब ही अच्छे से पक गया इसको ठंडा करके मिक्सी में करेंगे दर्द्रा पाउडर तो देखे बाट अच्छे से पक गया है तो इसको निकाल लेते हैं अधल बहुत थंडा करेंगे और फिर दर्द्रा पाउडर बनाएंगे इससे साब से देखें बिल्कुल भी जले नहीं देखे फ्रेंड्स पूरा हमने चूरूमर त्यार के लिए इसके ज्यादा बारीक पाउंडर नहीं किया अच्छे से बाटा कितना अच्छे शिके तो देखे इसके कितना अच्छा चूरूम्र बना पूरा तो इसमें डालेंगे हम बूरा पूरा आपकी साफसे डाउसर के कम ज्यादा मैंने लिया यह पचास करण पाजू यह लिए बदान की टुपड़ी यह लिए पिस्ता यह हमने लिए लाई जी के साबूत दाने और यह मैंने लिया है 60 ग्राम मावा यहमने गर्पी बनाया था मावा को इसको एथरिषे से ब्रेट कर लेते हैं कर दो बस लें इससाफसे कर दो इब कर दो लेते हां कुछ और तो देखी इसमें मावा हमने डाल दिया हब इसमें करेंगे घड़ा अब इसमें जाएगा देशी गी यह आप आपके साफ से डाल सकते हैं कम ज्यादा अब इसको अच्छे से भी ला लेंगे आप देख सकते हो इसी साफ से अच्छे से मिला अच्छे से मिला थेखे एग इसका बेंगी अच्छे से मिक्स हो जाएग इसमें तो लग रहा है न कि तना अच्छा चुर्मा देखे फ्रेंड आप ऐसे बोलते हैं गैस पे चूर्मा नहीं बनता है जोले का जैसा चूर्मा बना है इसको पांस साथ मिनट अच्छे से मिलाई तो देखे मैंने इसमें ट्रांसपर कर दिया क्यों पराती छोटी पड़ रही थी तो इसमें अच्छे से मिला देंगे तो कि इस वहींडे तो बहोच्प पड़े तो ओ खरुड़ विलाए और रहां रहां है तो ड्रुटक्ष पस्वाल शिक्प्टर safe दो готов देखे जासांव है तो बामे थी तो वड़से से मिला है तो दो च्तले है sce तो रहां है तो ड्या है तो रहां है पी तो लुदा है क्षब